हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्लियर करेंगे rules of debit and credit. कई लोगों की ज़िंदगी में डेबिट और क्रेडिट अपने आप में बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। उनको समझ नहीं आता डेबिट क्या होता है, क्रेडिट क्या होता है। तो हम देखेंगे कि डेबिट क्या होता है और क्रेडिट क्या होता है, कब हम किस हेड को डेबिट करते हैं और कब हम किस हेड को क्रेडिट करते हैं। कॉमर्स बैकग्राउंड के लोग तो फिर भी जानते हैं कि debit credit कैसे होता है, और वो भी सिर्फ तब तक ही जानते हैं जब तक वो स्कूल में रहते हैं। स्कूल से निकले नहीं, कॉलेज से निकले नहीं, और साल दो साल में debit credit सब हो जाता है गोल। उनको खुद नहीं पता होता डेबिट क्या होता है, क्रेडिट क्या होता है। जॉब इंटरव्यू के लिए जाते हैं, उनको नहीं पता होता डेबिट किसको करना है, क्रेडिट किसको करना है। और दूसरी चीज़, उनको ये नहीं पता होता कि अकाउंटिंग जो होती है वो एक्रूअल बेसिस पे चलती है। वो अपनी उसी बुक्स की थ्योरी में रहते हैं और कैश बेसिस की अकाउंटिंग के बेसिस पे journal entry इंटरव्यू में बता देते हैं। तो चलो शुरू करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं क्या डेबिट होता है, क्या क्रेडिट होता है। मेजरली हमारे पास फोर हेड्स होते हैं जिन्हें हम देखते हैं कि इनमें, इन कैटेगरीज में क्या डेबिट होगा और क्या क्रेडिट होगा। कैटेगरी वन में हम लेंगे income and liabilities. Category two में हम लेंगे एक्सपेंस एंड एसेट्स। ये दोनों ही कैटेगरी एक दूसरे के अपोजिट चलती हैं। जब भी हमारा कोई एक्सपेंस होता है या कोई हम एसेट परचेज करते हैं तो उस केस में वो इंक्रीज हो जाते हैं और उन्हें हम करते हैं डेबिट। इसके ठीक अपोजिट जब भी हमारी कोई इनकम होती है या कोई लायबिलिटी इंक्रीज हो जाती है हमारी, ये दोनों ही अगर इंक्रीज होते हैं तो इनको किया जाता है क्रेडिट। तो आप समझ रहे हो debit credit. डेबिट और क्रेडिट के लिए सिंपली चार कैटेगरी होती हैं। चारों कैटेगरी को आपको समझना है। Rule one for these two, rule two for these two. Income liability के लिए एक रूल चलता है और एक्सपेंस एंड एसेट्स के लिए दूसरा रूल चलता है। जब भी आपका कोई एक्सपेंस होगा, कोई भी खर्चा करोगे तो उसको डेबिट करना पड़ेगा। कोई एसेट परचेज करते हो Machinery purchase, laptop purchase, computer purchase for the company, कोई भी एसेट अगर आप परचेज करते हो तो आपकी एसेट इंक्रीज हो जाती है, और जब एसेट इंक्रीज होती है तो उसको क्या करना पड़ता है? Debit. तो बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इतना समझ लो कि एक्सपेंस असेट इंक्रीज होंगे तो Debit होंगे, और इनकम और लायबिलिटी इंक्रीज होगी तो Credit होगी। इसके ठीक अपोजिट अगर एक्सपेंस एंड एसेट्स डाउन आते हैं या डिक्रीज होते हैं तो आप समझदार हो, इंक्रीज होने पे अगर आपने Debit किया है तो डिक्रीज होने पे आप Credit करोगे। और इनकम और लायबिलिटी अगर आपकी डिक्रीज होती है तो उसे आप Debit करोगे। तो अब आप शायद समझ चुके होंगे Debit और Credit हमारी लाइफ में अकाउंटिंग टर्म्स में कैसे चलते हैं। Rule 1 for income and liabilities, rule 2 for expense and assets. इससे बाहर कुछ नहीं होता। या तो आपका कोई एक्सपेंस होगा, या आपने एसेट परचेज की होगी, या आपने लायबिलिटीज बना ली है, अपनी इंक्रीज कर ली है, या आपकी कोई इनकम है। अगर आप कोई एक्सपेंस करते हो तो उस एक्सपेंस के लिए आप Debit करोगे। आपका रेंटल एक्सपेंस है, आपकी स्टेशनरी के एक्सपेंसेस हैं, या कोई और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस। ऐसे ही इनकम जो कंपनी का मेन काम है उससे रिलेटेड कोई भी इनकम होगी तो उस इनकम को आप Credit करोगे। इसमें बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की कोई जरूरत है नहीं, इससे ही आप सारा debitcredit समझ सकते हो। So the basic rule debit and credit का जो होता है वो इन चार हेड्स में डिवाइड होता है। अगर आपने ये समझ लिया एक्सपेंस, असेट, इनकम, लायबिलिटी, तो आप Debit और Credit कर सकते हो, journal entry भी बना सकते हो और जर्नल वाउचर भी अपने आप पास कर सकते हो। इसके लिए हम छोटा सा एग्जाम्पल अगर लेकर चलें तो आपका जो बैंक अकाउंट होता है, इसका हम छोटा सा एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं। आपका जो बैंक अकाउंट होता है, जैसे कि मेरा एच डी एफ सी में एक बैंक अकाउंट है, तो जब मेरी बैंक स्टेटमेंट मुझे मिलती है तो मेरी जितनी भी पेमेंट होती हैं पेमेंट मतलब मेरे एक्सपेंसेस जो मैंने खर्चे किए हैं अपने अकाउंट से, वो सभी मुझे डेबिट साइड में दिखाई देंगे। और मेरी जितनी भी इनकम होगी, रिसीट्स, चाहे मुझे पैसा कहीं से भी आया हो, वो इनकम क्या होगी मेरी Credit साइड में। तो जैसे जैसे मेरे एक्सपेंसेस बढ़ते जाएँगे वो डेबिट होते जाएँगे, जो हमने शुरू में समझा था, एक्सपेंसेस जब भी इंक्रीज होंगे डेबिट होंगे, और जैसे जैसे मेरी इनकम बढ़ती जाएगी वो Credit होगी। ये भी हमने ऊपर समझा, इनकम जब भी इंक्रीज होगी वो Credit होगी। तो ये आपके लिए लाइव एग्जाम्पल है जो आप अपनी बैंक स्टेटमेंट में देख सकते हो अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड के नहीं हो तो। ये बैंक स्टेटमेंट आप कभी भी अपनी पासबुक में देख लो, बैंक स्टेटमेंट डाउनलोड करके देख लो, अपनी मिनी स्टेटमेंट निकाल के देख लो। ट्रांजैक्शन जो लास्ट टाइम ट्रांजैक्शन होती हैं उसमें आपके सारे एक्सपेंसेस के आगे डी लिखा है और सारी इनकम के आगे सी लिखा है। I believe मैंने कोशिश की आपको समझाने की और काफी हद तक मैं आपको समझा चुका हूं। Thanks a lot for your time and let me know your feedback on this video. Thank you. Thank you very much.